इतनी मैंने पूरा झुंड जैसे किसी ने तोड़ दिया, मैं नीचे बैठी तो झुंड जिसने तोड़ा और वो मेरे ही चिपक गई, मेरे कान में भी घुस गई थी, मतलब कि इयररिंग्स वगैरह सब कटवाने पड़े थे, इतनी बुरी हालत थी। तो चीजें आ जाएं, हो गया।
ऑप्शन बी
क्या आएगा? बी, गुड। कौन बोला? Very good. अंग की राजधानी चंपा। कौशाल कौशल की अहिछत्र नहीं है, उत्तरी और दक्षिण में वो बटेगा। क्या आएगा? श्रावस्ती
श्रावस्ती और
और और काम्पिल्य। वत्स की कौशाम्बी, मत्स्य की विराटनगर। चंड प्रद्योत किस प्राचीन गणराज्य के राजा थे? अच्छा, पहले क्वेश्चन में हम दूसरी चीज और देखेंगे। अंग के किस राजा को जानते हो? अंग चंपा की राजधानी। मगध ने किसको राजधानी बनाया? अंग को अपने क्षेत्र में मिला लिया। तो मगध के कौन कौन राजा हैं? बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन और शिशुनाग वंश आता है। शिशुनाग हो गया, कालाशोक हो गया, महापद्मनंद, पद्मनंद के बाद घनानंद, घनानंद के बाद मौर्य। ठीक है, इसके ऊपर अगर चर्चा करें तो इसके बारे में हमें प्रसेनजित राजा के बारे में ही पता चलता है। वत्स का वत्स्य कौन था? उद्यान। एक होता है उदयन, उदा या की ई की मात्रा, वो अजातशत्रु का मगध का शासक था, और उदयन वो वत्स का। और मत्स्य में कौन था? राजा विराट। चंड प्रद्योत किस प्राचीन गण के राजा के राज्य थे? राज्य के राजा थे। अवंती। अवंती के बारे में क्या कहानी है? अवंती की राजधानी कौन सी होगी?
ये बीच में है मैम जो
महिष्मती और अहिछत्र। ये भी तो उत्तरी और दक्षिण में बटेगा। अवंती और काशी की राजधानी क्या होगी? अंग की राजधानी, वज्जी की राजधानी वैशाली। ठीक है, आठ गणों का ये समूह था। मगध का कौन सा सम्राट उपपरशुराम के नाम से जाना जाता है? आ परशुराम आएगा, आ परशुराम, अप्रो परशुराम, कुछ भी आए। महापद्मनंद। महापद्मनंद ने जब भी हम मगध करेंगे, हर्यक वंश करेंगे, नंद वंश करेंगे, सिर्फ महापद्मनंद ही एक उपाधि लेते हैं, एक राट, सर्वक्षत्र, और सब क्षत्रियों का अंत करने वाला, उन्होंने इसलिए उपाधि ली परशुराम। तो आ परशुराम उनको बोला जाता है। परशुराम ने भी क्या किया था? सभी क्षत्रियों का नाश करने के लिए उन्होंने अवतार लिया था। तो इन्होंने महापद्मनंद ने आ परशुराम की उपाधि ली, शवसत्रांग की उपाधि ली और एक राट की उपाधि ली। कलाशोक कौन था? शिशुनाग वंश का राजा। इन्होंने क्या किया था? इनके टाइम में दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी। ए के ए के, ए से अजातशत्रु, के से कलाशोक, ए से फिर अशोक और के से फिर कनिष्क। ए के ए के। बिंदुसार, बिंदुसार कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य के पिता, चंद्रगुप्त का बेटा। इनके टाइम में क्या कुछ नया हुआ था?
मैम इन्होंने मैट्रिमोनियल
ये किस धर्म को मानते थे? जैन धर्म को। क्यों? क्योंकि जैन धर्म में इनको शैत्रोजस बोला गया है, शौणिक बोला गया है। लेकिन इन्होंने बौद्ध धर्म को भी संरक्षण दिया, क्योंकि ये सभी के लिए क्या थे? राजा के लिए तो सभी धर्म बराबर ही होते हैं। और दूसरा, ये किस संप्रदाय के प्रवर्तक थे? आजीवक संप्रदाय के। लेकिन जैन साहित्य में भी इनका नाम मिलता है। अजातशत्रु बौद्ध धर्म को मानते थे, इन्हीं के टाइम में पहली बौद्ध संगीति हुई। दूसरा क्या किया था इन्होंने, वो क्वेश्चन में आएगा, इन्होंने वज्जी संघ को अपने राज्य में मिला लिया था। महापद्मनंद ने क्या किया?
महापद्मनंद ने नंद वंश की स्थापना की थी। इनके बेटे घनानंद के टाइम में सिकंदर का युद्ध हुआ था। चलें आगे, सूची एक, सूची दो। प्रद्योत कहाँ के शासक? अवंती के। अवंती के राजधानी पता है, अहिछत्र और महिष्मती। उदयन मैंने भी बताया, उदयन और उदयन, उदयन वत्स। अगर उदयन आता है तो वत्स, उदयन आता है तो अजातशत्रु का बेटा। प्रसेनजित कौशल, अजातशत्रु मगध। चले आगे, कुरु की राजधानी, कुरु इंद्रप्रस्थ, हस्तिनापुर कुछ भी आए उसकी राजधानी क्या होगी? हस्तिनापुर। इंद्रप्रस्थ भी कुरु का ही पार्ट था। दो भाइयों ने अलग अलग नगर बसाए लेकिन राजधानी एक ही है। पांचाल, कौशल, अहिछत्र और वत्स कौशाम्बी। मगध की प्रथम राजधानी
वैशाली राजगृह।
गिरिव्रज आए ऑब्लिक कॉम राजगृह आए। बिंदुसार ने गिरिव्रज ऑब्लिक राजगृह दोनों ही बनाई थी। राजगृह बोलो तो भी ठीक है, गिरिव्रज बोलो तो भी ठीक है। उसके बाद उदयन ने उसको गंगा सोन नदी में पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की और राजगृह से राजधानी पाटलिपुत्र में स्थानांतरित कर दी। उसके बाद वैशाली किसने बनाई? कलाशोक ने। क्योंकि शिशुनाग ने जब मगध को अपने राज्य में मिला लिया तो उसने दूसरी राजधानी बना ली वैशाली, ठीक है। तो कलाशोक जब उसका उत्तराधिकारी आता है वो वैशाली से हटके वापिस पाटलिपुत्र स्थापना कर देता है। तो राजधानी कौन सी हुई? पाटलिपुत्र। पहले गिरिव्रज।
राजगीर पाटलिपुत्र वैशाली पाटलिपुत्र।
अगर सिंपल पूछे कि कौन सी राजधानी थी, नहीं थी आना चाहिए था तो चंपा यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है।
प्रथम तो राजगीर ही थी मैम।
अच्छा हाँ, प्रथम, प्रथम तो राजगृह है। अगर कहे कि कौन सी राजधानी नहीं थी तो क्या आएगा? चंपा। अगर कहे कि क्रमानुसार लगाए तो क्या राजगृह, पाटलिपुत्र, फिर वैशाली। राजगृह किसने बनाई? बिंदुसार ने, पाटलिपुत्र उदयन ने और वैशाली कलाशोक ने। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? मगध छठी ईसापूर्व छठी शताब्दी। ईसापूर्व छठी शताब्दी में ही हम नगरों की स्थापना देते हैं, महाजनपद की स्थापना देखते हैं और अच्छी छठी शताब्दी ईसापूर्व में ही हम मगध की स्थापना देखते हैं। किसमें वर्णन है इसका? भगवती सूत्र, जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में हमें सोलह नगरों की सूची मिलती है और बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में हमें सोलह नगरों की सूची मिलती है। तो मगध का वर्णन भी किसमें होगा? भगवती सूत्र और आगंतुक निकाय में। निम्नलिखित में से कौन मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं है? कौशाम्बी, गुड।
निम्नलिखित में से कौन सैन्य नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा गया? क्योंकि हम तो पहली बार एक राजा को पढ़ रहे हैं।
अजातशत्रु।
बिंबिसार। बिंबिसार ने अंग राज्य को मगध में मिलाया था। और पहली बार हम किसी राजा के बारे में पढ़ रहे हैं, उसका पर्टिकुलर राजा है, राजधानी है, तो सेना भी होगी ना। तो पहली बार कौन कहा जाता है नियमित सेना रखने वाला? बिंबिसार। राजा बिंबिसार के दरबार में उस प्रसिद्ध चिकित्सक का नाम क्या नाम था? जब क्या था? जीवक। और क्या ये समकालीन है उनके? महात्मा बुद्ध के समकालीन है वो, लेकिन उन्होंने कहा है कि भगवान बुद्ध के चिकित्सक का नाम लिया है, लेकिन समकालीन में तो ये सभी हैं। ये जब सिंहासन पर बैठे तो महात्मा बुद्ध की डेथ हो गई थी, लेकिन वो बिंबिसार के तो समकालीन हैं, तो समकालीन सारिपुत्र के भी है, राहुल के भी है और इसके भी हैं। जीवक किसका, किसके राज दरबार का वैद्य था? बिंबिसार के। तो बिंबिसार के भी महात्मा बुद्ध समकालीन है। कर लें। वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने प्रथम बार रथ मूसल और महाशिलाकंटक हथियारों का प्रयोग किया? किसने किया था? अजातशत्रु ने। अजातशत्रु ने वज्जी संघ, महा वो कौन सी बाहुबली मूवी नहीं देखी? वो पत्थर उठा के फेंकते हैं वो। तो अजातशत्रु ने वज्जी संघ, वज्जी में कितने गण थे? आठ। वज्जी संघ के विरुद्ध रथ मूसल और महाशिला कंटक का यूज किया था, लेकिन वज्जी संघ में जा करके फूट डालने का काम किसने किया था? अजातशत्रु के मंत्री वसस्कार ने। ठीक है, ये उदयन समझ में आ गया ना? इस उदयन में और उस उदयन में फर्क है। ये उदयन होगा तो ये होगा अजातशत्रु का बेटा, और वो उदयन होगा तो वो होगा वत्स का राजकुमार, वत्स का राजा। हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था?
बिंबिसार।
किसका? बिंबिसार का। कर लेंगे। उदयन किसका पुत्र है? अजातशत्रु का। नागदशक किसका पुत्र है? उदयन का। अनिरुद्ध किसका है? नागदशक का ही है, लेकिन ये राजगद्दी पर नहीं बैठा। पाटलिपुत्र का संस्थापक था पाटलिपुत्र उदयन। कहां बनाया? पटना में। आजकल का क्षेत्र गया वाला, गया और पटना के बीच का क्षेत्र गंगा और सोन नदी के संगम पर। आज आधुनिक टाइम में, वर्तमान परिस्थिति में गंग, गया जो क्षेत्र है वो।
सोलह महाजनपदों की सूची निम्नलिखित में उपलब्ध है। किसमें?
अंगुत्तर निकाय।
छांदोग्य उपनिषद में क्या है?
मैम वो तो उसके हैं इंडस वैली
हाँ तो बोलो, जो आपको मालूम है वो बोलो, क्योंकि हमने तो सिर्फ तीन ही लाइनें पढ़ी हैं और तीन ही लाइनें बोलो। यही मैं कहती हूँ, एंशिएंट इंडिया में जो पढ़ा वही आना है।
यजुर्
छांदोग्य उपनिषद में क्या है, जो मेन बात है, श्री कृष्ण के बारे में हमें पता चलता है।
है और
दूसरा, हमें तीन आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और संन्यास, और चारों आश्रम का किसमें पता चलता है? जाबाली उपनिषद में। महाभारत पता ही है सबको, किसने लिखी?
वेद वेद व्यास।
संयुक्त निकाय क्या है?
अंगुत्तर निकाय का दूसरा फॉर्म है, मतलब जैसे मगध का ही
हाँ, अंगुत्तर निकाय का ही भाग, जैसे विनय पिटक सूत पिटक इकट्ठा बने थे, वैसे अंगुत्तर निकाय और संयुक्त निकाय। प्राचीन समय में मथुरा किस नाम से जाना जाता था? प्राचीन समय में मथुरा किस नाम से जाना था? शूरसेन। शूरसेन राज्य था, मथुरा राजधानी थी। कुरु की हस्तिनापुर, चेदी की शुक्तिमती। चेदी का राजा कौन था? श्री कृष्ण का कजन शिशुनाग, जिनका उन्होंने सिर काटा था। और मत्स्य की राजधानी विराटनगर राजा था विराट। पांडवों ने कहाँ पे अज्ञातवास किया था? मत्स्य क्षेत्र में। अगर ये क्षेत्र ऐसे आ जाएं डॉट करके कि पर्टिकुलर क्षेत्र कौन सा कहाँ पे है, तो कैसे बनाओगे?
सेंटर में तो यही कुरुक्षेत्र है।
इसीलिए मैंने कहा था सिचुएशन देखनी है, मैप की मैं दूंगी, झलक देख लेना। इसलिए हम गंगा के किनारे किनारे चले थे। आज के मैप के हिसाब से देखो मत, मथुरा कहाँ पे है, आइडिया रहेगा। उसके बिल्कुल जस्ट राइट हैंड में, लेफ्ट हैंड में चेदी है, उसके जस्ट ऊपर अलवर वाले क्षेत्र में आपका मत्स्य है, और दिल्ली वाले क्षेत्र में क्या है? कुरु है। कर लोगे? थोड़ा सा सिचुएशन लॉजिकली देख लेना। डो-, आपको डॉट दे दे, नंबर दे दे और राजधानी पूछ ले कि किसकी राजधानी कौन सी है। दस सोलह पार्ट है, सोलह को एक बार मैप में देख लेना, हम बनाएंगे और स्लाइड से ही देख लेंगे, ठीक है। कारवा बनाकर चलने वाले, आज ही हमने बात की थी, कर लेंगे। निम्नलिखित में से किसमें पश्चिम एशिया के मोरों के निर्यात का उल्लेख है? देखो अब धीरे धीरे बातें आएंगी। ये उल्लेख है मौर्योत्तर टाइम का कि पश्चिम एशिया से हम मोरों को भी निर्यात करते थे बावेरू जात तक, बावेरू जात तक। दीपवंश में क्या है?
दीपवंश में वो है मैम,
वंशावली।
दीपवंश, महावंश, सिंहली अनुश्रुति और दिव्यवदान अशोक से संबंधित है और मौर्योत्तर काल में सिर्फ पुष्यभूति शुंग से संबंधित। सारी बातें ये अशोक के बारे में बोल रहे हैं। पुष्यभूति शुंग के बारे में इतना कह रहे हैं कि इन्होंने बौद्धों का संहार किया और कहीं भी दीपवंश महावंश का कोई साक्ष्य नहीं है। अर्थशास्त्र कौटिल्य ने लिखी, इसमें मौर्य काल की प्रशासन, राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था का वर्णन है। बाबेरू जातक, बाबेरू जातक
ये मौर्यों का
मोरों का वर्णन है। यवन जातक कुछ नहीं। बिंबिसार ने अपनी शक्ति विस्तार हेतु अनेक वैवाहिक संबंध स्थापित किए। कौशल देवी कहाँ की राजधानी थी? कौशल देवी किसकी राजकुमारी थी? कौशल प्रदेश की। किसकी बेटी थी? प्रसेनजित की बहन, बेटी नहीं बहन। चेलना लिच्छवी, लिच्छवी जो वज्जी का एक गण था लिच्छवी, उसकी राजकुमारी और चेटक राजा की बेटी। कुमारा देवी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की पत्नी, ठीक है। और शेमा कुरु प्रदेश, जो इंद्रप्रस्थ वाला कुरु प्रदेश, कुरु प्रदेश के पास मद्र राज्य की राजकुमारी थी शेमा। ये कौशला देवी, अरे वो वन टू थ्री वाला ऑप्शन होगा ना, डला नहीं है क्या?
नहीं मैम नहीं पूछा उसमें सही है।
अच्छा नहीं,
पीछे वाला क्वेश्चन पीछे है मैम इससे।
अच्छा नहीं थी तो कौन थी? कुमारा देवी। और ये तीनों थी। कर लेंगे। किस शासक को यूनानी लेखकों में अग्रणीय और जैमिनीदंज के नाम से पुकारा जाता है? सिर्फ घनानंद। सेंट्रो, सेंट्रोकोटस और सेंट्रोकोप्टस चंद्रगुप्त। अलेक्जेंडर अशोक को अशोक ही बोलते हैं। देवाना नाम पियादस्सी अशोक का नाम है, देवाना नाम पियदस्सी। और ये कौन सी भाषा में है? पाली भाषा में। कौन से अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है? सिर्फ अशोक। साउथ के हैं, गुजरा, मास्की, ब्रह्मगिरी में हमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। और सौराष्ट्र का जो बैराट का स्तंभ लेख है, सौराष्ट्र का जो स्तंभ लेख है, उसमें अशोक का नाम हमें देवानाम पियदस्सी मिलता है। मिलेगा, ये लिखा हुआ है। चलें आगे। इसका सेंट्रोकोटस, सेंट्रोकॉप्टस। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गणतंत्र थे? गणतंत्र हमने बात की थी। वज्जी के कौन से गणतंत्र थे? वज्जी है अपने आप में, मल है, मल में दो थे, पावा और कुशीनारा के। वैशाली है, शाक्य, ये कौन सा कुल था? मैंने यहाँ पे जातियां लिख रखी है, कि जातियां भी लिख रखी है और गण का नाम भी लिख रखा है। ये ज्ञात्रक कुल लिच्छवी गण, लिच्छवी गण, उसके कुल का नाम ज्ञात्रक था और उसके सरनेम क्या था? शा-, शाक्य और ज्ञात्रक उसका सरनेम था। सिद्धार्थ शाक्य कुल से संबंधित था, सिद्धार्थ गात्र, ज्ञात्रक कुल से संबंधित था और सिद्धार्थ लिच्छवी गणराज्य से। सिद्धार्थ कौन? महात्मा बुद्ध। वैशाली लिच्छवी, वैशाली की हमने लिच्छवी की राजधानी लिखा हुआ है। तो आपको आठ गण वज्जी के देखने हैं और दो गण पावा के। उस दिन हमने कराए भी थे, मैटर में है भी। चाहे तो आपको वो गण की कास्ट दे देगा। दे हमने लिखा ना सुसुमगिरी के मग, केसुपति के कलाम, कलाम लिख दे। कलाम क्या है? वो की कम्युनिटी है, ठीक है। अलग कुलुप के बुली। तो आपको गण देखना है। पीपली वन के मौर्य, मौर्य दे दे तो भी वो गण, क्योंकि वो गण की जनता उनका टाइटल है, और पीपली वन तो जगह का नाम है। तो पीपली वन में कौन थे? मौर्य। शाक्य किसके हैं? लिच्छवी। ज्ञात्रक। वैशाली के क्या है? वैशाली लिच्छवी की राजधानी है। और मल क्या है? कुशीनारा के मल और पावा के मल। चलें आगे। सुक्तिमती तो चेदी राज्य की राजधानी है। अजातशत्रु के उत्तराधिकारी दशक नादशक की हत्या करके किस वंश की स्थापना की गई? शिशुनाग ने। शिशुनाग का पुरोहित कौन था? शिशुनाग कौन सी गद्दी पे बैठा? एक सौ सतासी ईसा पूर्व उन्होंने शिशुनाग वंश की स्थापना की। क्योंकि मौर्य वंश अपने आप में प्राचीन भारत का आधार है, उसका जब अंत कोई कर रहा है और दूसरे की तो डेट जरूरी हो जाती है। इसके पुरोहित कौन है? पतंजलि। किसके टाइम में मनुस्मृति की स्थापना हुई?
शिशुनाग
कौन कहता है कि बौद्धों का हत्यारा है? शिशुनाग। लेकिन कार्ले के चैत्य, गुफाएं बौद्धों से संबंधित, नासिक के गुफाएं, नासिक के चैत्य किसने बनाए? इन्होंने। अजंता की गुफा किनके टाइम बनी? इनके टाइम। ये देखना है क्योंकि वास्तुकला शुरू हो गई है। मौर्य के टाइम तक हमें कोई भी आधार नहीं मिलता है। सांची का स्तूप किसने बनाया? इनने। भारत का स्तूप किसने बनाया? इन्होंने। जबकि वो तो किससे संबंधित है? अशोक से। वहां पे हमें अशोक के पिलर मिले हैं, लेकिन स्तूप किसने बनाए? इन्होंने। अश्वमेध का साइन पहली बार किस कौन करता है? ये कर लेंगे। अभी तक हमने अश्वमेध पढ़ा था, लेकिन अब हम अश्वमेध देख रहे हैं। दूसरी बार किसने किया अश्वमेध? गौतमीपुत्र शातकर्णी ने। कौन से राज्य से वो? सातवाहन से। नंदवंश, हमने कहा बार बार हमने ये, इस टॉपिक पे उस टाइम नहीं हो पाई। नंदवंश के बारे में हमने सुना कि नंदवंश का कुछ इतिहासकार, कुछ साहित्य साक्ष्य चंद्रगुप्त को नंदवंश के बारे में कहते हैं कि उसका बेटा था या पोता था, लेकिन कुछ इतिहासकार कहते हैं और ये साक्ष्य भी है कि नंदवंश की राजकुमारी चंद्र नंदनी से चंद्रगुप्त मौर्य का विवाह हुआ था युद्ध के बाद में।
पतंजलि क्या लिखा? अष्टाध्यायी पर टीका, महाभाष्य की रचना की, संस्कृत भाषा में पहले इन्होंने लिखा। संस्कृत भाषा का टाइम कौन सा कहलाता है? शिशुनाग वंश, क्योंकि अभी तक हमारी कौन सी भाषा चल रही है? पाली। चले आगे। बहिस्तुन, परसीपोलस एवं नक्शे रुस्तम अभिलेख किस ईरानी शासक के थे?
साइरस दोनों के।
दारा तृतीय ने कहा कि इन अभिलेखों में लिखा हुआ है कि सिंधु नदी गए तटवर्ती क्षेत्र, सिंधु का राइट हैंड कौन होगा? पाकिस्तान वाला क्षेत्र। आप नदी का मुख किस तरफ डलता है? अरब सागर में, तो उसका राइट। सिंधु नदी के दाहिने तट के क्षेत्र ईरानी शासक के बीसवां प्रांत था। और जब दारा तृतीय हार जाता है सिकंदर से, तब वो बीसवें प्रांत को भी अधिकार कर लेता है, तभी तो हमारे यहाँ एंट्री हुई थी। ठीक है, सबसे पहले आक्रमण कौन होता है? साइरस प्रथम, लेकिन वो भारत के अंदर एंट्री नहीं कर पाता। साइरस सेकंड भारत में एंट्री करता है, तक्षशिला को राजधानी बनाता है, लेकिन फिर दारा प्रथम भारत के सिंध प्रांत को बीसवां प्रांत बना लेता है और दारा तृतीय सिकंदर से हार जाता है, इसलिए इनके द्वारा विजित क्षेत्रों पर सिकंदर का अपना अधिकार हो जाता है। करें तो पहले कौन सा आक्रमण हुआ था? ईरानी, उसको हम फारसी भी बोलते हैं। पहले ईरानी आक्रमण हुआ, फिर आता है सिकंदर, फिर आते हैं यूनानी, फिर आते हैं शक, फिर आते हैं पहलव, फिर आते हैं कुषाण। सिकंदर का युद्ध, वितस्ता का युद्ध किस भारतीय शासक के साथ हुआ? डेट को एग्जैक्ट याद रखना है। संजय कौन था? पेशावर के पास का राजा था जब सिकंदर का आक्रमण हुआ था। विष्णुगुप्त कौन था? चंद्रगुप्त का चाणक्य, कौटिल्य। और चंद्रगुप्त कौन था? तो आम्भी का कभी नाम आ सकता है, आम्भी था आम अभिसार प्रदेश का राजा। और इस संजय ने आ, सिकंदर से दोस्ती की थी और कहा था कि जो भी पॉसिबल सहायता होगी वो हमेशा करेगा। आम्भी ने अधीनता स्वीकार कर ली थी, शिशु शशिगुप्त ने भी अधीनता स्वीकार कर ली थी, बाकी कुछ गण राजा लड़े थे।
जो पोरस था मैम वो उनके अंडर ही आता था क्या फिर? वो नंद नंद वंश के अंडर या अलग से अलग।
नहीं, अलग से, अलग से आपने क्लास नहीं की, अलग से था। ठीक है, चलिए बहिसुन वाला हमने कर लिया। ठीक है, कर दो आशीष बेटा।